Hello students, this is BS Academic Classes, presented by Sildi. Students last के एक notification में हमने आपको बताया था कि UGC ने 6% का एक criteria निकाला है total students के लिए. तो क्या है उसके बार में थोड़ा देखते हैं. तो एक जो पहले का जो scenario था वो यह था कि पहले top 15% candidates जो होते थे in each subject according to the categories select हुआ करते थे. बट अब यह जो criteria है वो follow नहीं होगा तो अब यह वारा criteria follow नहीं होगा. तो जैसे suppose करिये किसी subjects के अंदर उन्होंने किसी student वहापर एक लाग students ने 1,000 students ने appear हुआ किसी subject के अंदर और उसके top 15% strengths हुआ करते थे वो उसके अंदर qualifying माने आते थे. तो बट अब यह criteria top 15% वारा criteria जो है वो हट चुका है. अब जो होगा एक्षिल में जो जो UGC net की जो list बनती है merit की वो separate list होती है. general categories के लिए अलग list होती है. OBC के लिए जो non creamy layer है उनके लिए अलग होती है. SC, STs और PWD की जो list होती है qualified students की वो अलग होती है. तो यह तो अभी भी रहेगा बट जो top 15% का जो criteria है वो हट चुका है. तो अब क्या होगा? कि UGC ने decide किया है to select top 6% from the overall candidates appear in the examination. यानि जितने भी students exam के अंदर appear होंगे उसके 6% students को वो as a qualifying बताएगा. qualifying इन अलग चीज है और इक merit में यानि उस exam को पास करना इन अलग चीज है. वो क्या है? मैं आपको इस separate video में बता दूँगा उसके बारे में. तो अभी मैं फिर से उता था अपको. पहले का जो criteria था हर subject में. तो फिफ्टीन परसेंट केंडे जो होते किसी subject केंड़ा उनको पहले merit उनका UGC net exam qualifying माना जाता था. बट अब यह वारा criteria अब हजो काई थी है. अब आप इसको अपने दमाग से निकाल दीजिए. तो अभी भी जो पहले का criteria था कि separate list मनती थी. SC, ST, PWD students के लिए और general criteria लिए वो अभी भी रहेगा और अब जो UGC ने decide किया है वो 6% का criteria decide किया है. यह 6% criteria क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ. तो यह जो अभी 6% criteria है जरा सको समझते है कि actually UGC कहना क्या चाहती है. ठीक है? चलिए. सब्सक्राइब करिए कि हमारे exam के अंदर UGC net के exam के अंदर 6 lakh stories इसने अपेर हुए है. तो total number of stories जो है, total students या candidates जो अपेर हुए है, वो 6 lakh है. अब इन 6 lakhs का मतलब यह है कि केवल इसके 6% students को ही qualifying माना जाएगा. qualifying इन दा सेंस की जिनका UGC net exam clear माना जाएगा. तो इसका 6% होगा. अब इसका 6% आप निकालेंगे तो आएगा 36,000. यह आपको as a, इनका exam clear माना जाएगा. अब यह 36,000 का जो distribution होगा different different categories wise उसका मैं बताता हूँ आपको. तो total number of candidates अगर यह मैंने एक hypothetical condition ले लिए या या यह तरह से हमने इसको हो एक hyper. ऐसका scenario हमने create किया. यह suppose करिए 6,000 students UGC net exam exam में apply हुए जिसमें 36,000 students को clear माना जाएगा. अब यह 36,000 का distribution होगा, वो कैसे होगा जो देखते हैं. तो देखिए जो हमारे यहाँ पर जो reservation का जो है general category strengths के लिए उसको मानते हैं. अभी देखते हैं OBC strengths के लिए non-creamy layer, SC strengths, ST strengths, last is PWG strengths. तो जो OBC का जो हमारे हाँ पर जो reservation है वो है 27% SC strengths के लिए जो reservation है वो है 15% STs के लिए है 7.5% और PWG strengths के लिए है 3% अब remaining जो बचा 47.5% strengths जो है वो हमारे general criteria के unreserved categories के है अब इनका जो हम distribution करेंगे तो यह 3600 जो होगा 36000 जो होगा वो आएगा 17100 यानि 47.5% 36000 का ठीक है यानि 47.5% 36000 का उसी तरह से 27% 36000 का तो यह आ जाएगा 9720 15% 36000 का आएगा 5400 7.5% ST strengths का 36000 का आएगा आपका 2700 और 3% 36000 का यह आप निकालेंगे तो यह आएगा 1710 तो यह total करने के बाद आप जब से आएगी वह आएगी 36000 ओके तो इसमें एक सेनेरियो के लिट किया गया जिसमें इस इक्जाम के अंदर हमने माना जिसमें से टॉप के 6% यानि टॉप 6% का अगर 1% का कितना होगा इसमें बताया तक लास में आपको जिसमें से जो डिस्टिबूशन है हमारे यहाँ पर इसके अक्रिशन होगा यह 36000 होगा ठीक है अब दीखिए यह जो क्रिकेरिया है यह कैसा क्रिटेरिया होगा पहले जो सब्जेक्ट जो मेरिक बनती थी हमारे हां पर 15% बनती थी इस सब्जेक्ट के अंदर तो अब इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इनको कैसे डिस्टिबूट करेंगे हम लोग यह मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि जैसे इसका सपोस्ट करिये जोगरफी के अंदर सब्सक्राइब करेंगे जिसमें सब्सक्राइब कैसे उनका डिस्टिबूशन होगा जनरल के इस में ओबी सी स्टिबूशन में वह कैसे होगा मैं आपको उसको नेक्स वीडियो बताऊंगा तो अभी के लिए आप इसको मान के चलिए यह हमारे हाप पर जो जो टॉप 15% वा सब्सक्राइब करेंगे और दिस्टिबूशन होगा वह एक ऐसा होगा यह एक इमेजनी कंडिशन थी हमने रखाता सिक्स्राइब हो सकता है तो कुछ अलग हो तो उसकेस में कैसे होगा उनका डिस्टिबूशन कैसे होगा यह मैं आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगा सब झाल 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 झाल